दोस्तों Article 370 या फिर क्रैक, भाई यहाँ पे विद्युत जामवाल की क्रैक, किस मूवी को पहले दिन मिला जनता का सपोर्ट, कौन कितना दोस्तों कलेक्शन कर रही है। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग, स्वागत है आपका Article 370 और क्रैक मूवी के डे वन के फाइनल प्रेडिक्शन के एपिसोड में। भाई साहब आखिर क्या नंबर दोस्तों यहाँ पे आते हुए दिखाई दे रहे हैं, आखिर कौन कितना कमा रहा है, first day, very first day दोस्तों इसके ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे। देखो भाई यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि दोनों ही मूवी मुझे पसंद आई है भाई बेसिकली। अब यहाँ पे जनता जनार्दन किसके लिए गाइस लाइन लगाएगी थिएटर में वो तो वक्त बताएगा, लेकिन गाइस यहाँ पे पहले दिन कौन जीतता हुआ दिखाई दे रहा है, कौन कितना गाइस पानी में है, इस वीडियो में देखेंगे। तो लाइक और सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको डेली दोनों ही मूवी के कलेक्शन की रिपोर्ट्स मिलते रहे। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दरअसल गाइस देखो बात ऐसी है कि यार क्रैक मूवी से प्यार हो गया भाई। कहने की बात यह है कि यार क्या ज़बरदस्त तरीके का एक्शन सीन, अभी भी विजुअल्स दिमाग में घूम रहे हैं। यानी कि गाइस अगर आपको इस मूवी का आनंद लेना है तो आपको थिएटर में जाना चाहिए। ये जो फ़ोन में जो पायरेसी है ना उससे काम नहीं चलेगा। हाँ यहाँ पे दो वक्त के लिए हम लोग कह सकते हैं कि Article 370 मूवी को आप लोग ओटीटी में देखने का इंतज़ार कर सकते हैं। मतलब ये नहीं कह रहा कि भाई मत जाओ, उसको भी जाओ अगर आपको कोर्ट और इस टाइप की मूवीज़, ड्रामा मूवी पसंद है, एक्शन पसंद हो तो जाओ भाई यहाँ पे क्रैक देखने के लिए। तो गाइज यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कि आखिर कलेक्शन दोनों में से कौन कितना कर रहा है, सबसे पहले हम लोग एडवांस बुकिंग की बात करते हैं। हालांकि मैं सुबह थिएटर के बाहर दोस्तों बात कर रहा था, शायद गाइज उतने लोग उस, उस वक्त आए नहीं होंगे, तो बता देता हूँ एक बार फिर से, Article 370 दोस्तों डबल चल रहा है भाई एडवांस में ही, मतलब दो करोड़ दस पंद्रह लाख रुपए की एडवांस बुकिंग Article 370 की हुई थी, जबकि ऐसा कोई बहुत बड़ा स्टार नहीं है। क्रैक की बात करते हैं तो एक करोड़ दस पंद्रह लाख रुपए की इसकी भी एडवांस बुकिंग हुई थी। हाँ ये एक अच्छी बात है कि जो यंगस्टर हैं वो शायद गाइज यहाँ पे क्रैक की ओर बढ़ेंगे, क्योंकि हम लोग जब मूवी देख के निकले तो आ, कुछ ग्रुप ऑफ यूथ आ रहे थे गाइज, और हमने उनसे पूछा कि आपको मूवी कैसी लगी, तो गाइज सबका एक ही जवाब था, यार क्रैक कर दिया, पागल कर दिया, मज़ा आ गया। मतलब उस वे में पागल नहीं कर दिया कि बोर हो गए, मज़ा आ गया वाला। तो लग रहा है कि गाइज यंगस्टर इस या फिर कॉलेज जो स्टूडेंट्स हैं वो इस मूवी को दोस्तों अप्रिशिएशन ज़रूर देंगे, क्योंकि ये हॉलीवुड स्टाइल की मूवीज़ है। तो गाइज सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर कौन कितना ऑक्यूपेंसी लेके आया और कितना कलेक्शन हो सकता है। सबसे पहले Article 370 का। दोस्तों Article 370 की जो गाइस जीत है वो उसी वक्त हो गई थी जब आ, हमारे शो में दोस्तों पचास परसेंट से ज़्यादा लोग आए हुए थे, जबकि ये जानने के बावजूद भी कि इसमें कोई बहुत बड़ा हीरो नहीं है। तो गाइस यहाँ पे कंटेंट is the winner. अगर हम लोग देखें कि क्या ऑक्यूपेंसी है तो मॉर्निंग को ही गाइस सत्रह परसेंट तक लोग आए। अभी देखो गाइस यहाँ पे आज तो ये दोनों मूवी अच्छी ऑक्यूपेंसी ले लेगी, क्योंकि निन्यानवे रुपये में गाइस मूवी को आ, दिखाया जा रहा है, आ, वो भी बड़े बड़े थिएटर्स में, आईनॉक्स, पीवीआर, इन सब जगह गाइस।
तो ठीक है, मॉर्निंग 17, लेकिन गाइज चमत्कार होता है आफ्टरनून में, ये लगभग डबल हो जाता है गाइज, डबल से थोड़ा सा कम, लेकिन 31% की ऑक्यूपेंसी। और गाइज इवनिंग में मामला मामला तो 45% तक चला जाता है। अगर यही गाइज निन्यानवे रुपये का मामला नहीं होता तो मैं कहता कि भाई ये मूवी उरी का भी रिकॉर्ड तोड़ देगी, अगर 99 रुपीज़ वाला सीन नहीं होता। लेकिन फिर भी निन्यानवे रुपये दे रहे हैं तो भाई घर से निकलेंगे, पॉपकॉर्न खाएंगे, खर्चा तो बढ़ ही रहा है ना, इसका मतलब लोग इंटरेस्ट दिखा रहे हैं भाई मूवी में। तो गाइज़ यहाँ पे Article 370 का इस तरीके से ओवरऑल की ऑक्यूपेंसी। अगर हम लोग शहर वाइज ऑक्यूपेंसी और शोज़ की बात करें तो मुंबई में दोस्तों इसके 590 शोज़ हैं, जो ऑक्यूपेंसी है वो 40 प्लस है। दिल्ली में गाइज मामला तो 60 प्लस की ऑक्यूपेंसी में 676 शोज़। पुणे की बात करते हैं तो गाइज यहाँ पे 191 शोज़, ऑक्यूपेंसी 50 से ज़्यादा है। बेंगलुरु में लगभग 268 शोज़ हैं। अगर हम लोग दोस्तों हैदराबाद की बात करते हैं तो 163 शोज, सब जगह ऑक्यूपेंसी ज़बरदस्त। मुद्दे पर आ जाते हैं कि आखिर ये मूवी कितना दोस्तों कलेक्शन कर सकती है। तो मुझे लग रहा है कि दोस्तों ये मूवी 6 करोड़ जा सकती है, 6 करोड़। जी गाइस, ये मूवी 2 करोड़ के एडवांस करने के बाद 2-3 गुना एक्स्ट्रा करेगी और ये मूवी 6 करोड़ दोस्तों कर रही है। मतलब गाइस यहाँ पे ऑक्यूपेंसी अगर रात को बहुत चमत्कारी आती है तो आप लोग कह सकते हो कि ये 6.5 करोड़ भी जा सकती है, नेट ग्रॉस नहीं। तो अभी के लिए 6 करोड़ दोस्तों मैं लॉक करता हूँ। मूवी का बजट पैंतीस पैंतीस करोड़ है, 35 करोड़। ये मूवी दोस्तों आराम से अपना बजट क्लियर करेगी। तो गाइज यहाँ पे कह सकते हैं कि ये जो मूवी है टूवर्ड्स हिट की ओर चल रही है। आप लोग बोलोगे कि यार अब बता क्रैक का क्या हाल है। crakk vidyutjammwal arjunrampal दोनों की ही बेहतरीन बेहतरीन प्रदर्शन, मतलब परफॉर्मेंस ज़बरदस्त। यहाँ पे मुझे गाइज इस मूवी से बहुत उम्मीदें हैं, मतलब इस मूवी को चलना चाहिए यार। विद्युत जामवाल गाइज देखो एक ऐसे अंडररेटेड एक्टर हैं जो एक्टिंग भी अच्छी करते हैं और स्टंट तो उनका है ही माशाल्लाह। तो गाइज देखो टाइगर श्रॉफ में अभी कुछ कमियां चल रही हैं। टाइगर श्रॉफ भी विद्युत जामवाल की तरह ही दोस्तों मतलब उछन पान करते हैं, ऐसा लोग कहते हैं। लेकिन गाइस टाइगर श्रॉफ की एक्टिंग में थोड़ी कमी है, लेकिन यहाँ विद्युत जामवाल इसमें ज़बरदस्त हैं। हालांकि वो अपनी ही तरीके की गाइस फिल्म मेकिंग जो स्टाइल है मूवी का, वो गाइस लोगों को उससे रूबरू कराना चाहते हैं और यहाँ पे दोस्तों वो कामयाब भी हो रहे हैं। तो इस मूवी में उनके कुछ जो गाइस मतलब यहाँ पे इमोशनल सीन है वो हमें खुद इमोशनल कर देते हैं गाइस, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग एक बार चेक करें क्या कमा रही है ये ऑक्यूपेंसी मॉर्निंग 12%, जो कि गाइस मेरे हिसाब से एक अच्छा खासा ऑक्यूपेंसी है, जो गाइस आफ्टरनून में 21 हो जाता है, अमेजिंग। हालांकि अगर ये 99 रुपीज़ नहीं होता तो गाइस शायद ये मॉर्निंग 7 आफ्टरनून 15 होता, लेकिन फिर भी लोग आ तो रहे हैं भाई, कम से कम घर से तो निकल रहे हैं। घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही थिएटर आके इस मूवी को देखना एक बड़ी बात है। बाकी गाइज आप लोग बोलोगे कि आफ्टर इवनिंग तो 30 प्लस है, अच्छी बात है, शोज़ पे ध्यान देते हैं। Article 370 से गाइज इसके पास लगभग थोड़े बहुत कम शोज़ है, लेकिन इतना कम भी नहीं, लगभग 10-15% दोस्तों कम शोज़ है।
मुंबई की बात करते हैं तो ऑक्यूपेंसी दोस्तों यहाँ थर्टी प्लस और चार सौ अड़तीस शो। दिल्ली की बात करते हैं तो यहाँ दिल्ली में भी दोस्तों काफ़ी अच्छा हिसाब किताब है भाई, चालीस से ज़्यादा परसेंट की ऑक्यूपेंसी है और लगभग छः सौ अस्सी अस्सी नब्बे शोज़ हैं, बहुत अच्छे शोज दे दिए गए हैं। पुणे की बात करते हैं तो यहाँ पे एक सौ बयालीस गाइस शोज़ हैं, ऑक्यूपेंसी आप लोग कह सकते हो कि लगभग चालीस परसेंट की है, मतलब सब जगह गाइस ऑक्यूपेंसी काफ़ी अच्छी है और शोज़ भी दोस्तों काफ़ी ठीक है। बेंगलुरु में इसके पास दो सौ छब्बीस शोज़, हैदराबाद में एक सौ छप्पन शोज़, कोलकाता एक सौ पचपन, अहमदाबाद तीन सौ सात सौ। मतलब जो गाइज एक्शन लवर्स है ना वो इस मूवी को ज़रूर देखें। मैं अभी फिर बोलना चाहता हूँ, ये ट्रीट है गाइज, मतलब आंखों को ठंडक मिलेगी जो एक्शन लवर्स हैं भाई। वो जो गाइज एक वो ट्रक वाला सीन था जिसमें झंडा लेना होता ना, वो गाइज सीन भाई मुझे वो एक मूवी आई थी यार हॉलीवुड की, वो टॉम राइडर करके गाइज कुछ, टॉम राइडर हीरो है यार वो, <laughs> उस मूवी का नाम क्या था, कैप्टन मिलर नहीं यार, ऐसे कुछ नाम था, मुझे बता देना भाई, मैं ज़्यादा दिमाग का इस्तेमाल क्या ही करूँ, आप लोगों को पता चल गया कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। रेस वाली मूवी थी, रेस नहीं था उसमें, मतलब गाइस कुछ अलग ही सीन था, आप लोग मुझे बताना एक बार। कहने की बात यह है कि वो वाला गाइस मुझे सीन रेगिस्तान के याद आ गए, मतलब धूल उठ रहे हैं भाई, गाड़ियाँ पलट रही हैं भाई, मज़ा आ गया। तो गाइस यहाँ पे वैसा ये नहीं कह रहा कि कॉपी किया गया है, मतलब इंस्पायर्ड कुछ अलग सा दिखाया गया है हमें। तो गाइज़ यहाँ पे अच्छे शोज़ है, अच्छी ऑक्यूपेंसी है। अगर गाइज़ यहाँ पे हम आपको एक अमाउंट बता के जाएँ कि ये कितना कर सकती है, मेरा प्रेडिक्शन क्या है, तो मुझे आराम से लगता है कि गाइज़ ये मूवी चार करोड़ करेगी। जी हाँ गाइज़, फोर करोड़ का मैं प्रेडिक्शन लगा के जा रहा हूँ। मुझे लगता है कि दोस्तों क्रैक काफ़ी अच्छा कलेक्शन करेगी। हालांकि हम हम लोग अगर Article 370 के ओवरसीज़ की दोस्तों बात करते हैं तो ये शायद ओवरसीज़ में दोस्तों उतना का, कारगर साबित ना हो, लेकिन क्रैक को काफ़ी अच्छे गाइस शोज़ मिले। लगभग साढ़े सात सौ स्क्रीन में रिलीज़ हो रहा है, तो मतलब बीस माफ़ करना, दो हज़ार पच्चीस सौ शोज़ तो इसको ज़रूर मिलेगा ओवरसीज़ में। इसका मतलब ये हुआ ये मूवी दो करोड़ डेढ़ करोड़ का ओपनिंग ओवरसीज़ से भी ले सकती है। यानी गाइज इसका चार करोड़ इंडिया नेट का ग्रॉस बनेगा लगभग साढ़े चार करोड़ या पाँच करोड़, ओवरसीज से एक दो करोड़, यानी कि छः सात करोड़ दोस्तों इसका वर्ल्ड वाइड आ रहा है। इस बात को लिख के रख लो कि ये मूवी दोस्तों वर्ल्ड वाइड में छः सात करोड़ कमा लेगी। मूवी का बजट पैंतालीस करोड़ की बात बताई जा रही है और मूवी का दोस्तों जो स्क्रीन प्ले है, जो विजुअल्स हैं, वो देखने के बाद लग रहा है कि सौ करोड़ लगा होगा <laughs> बनाने में। लेकिन काफ़ी अच्छे गाइस मतलब एक्शन देखने को मिला कम बजट में, एक अच्छी बात है। क्या कुछ है आपका कहना, आपको क्या लगता है क्या चार करोड़ नेट मैंने कम बोल दिया या ज़्यादा बोल दिया, और Article 370 का छः करोड़ ज़्यादा बोल दिया या कम बोल दिया, बताओ भाई। थोड़ा तबीयत खराब है, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।